हर स्टूडेंट का ड्रीम होता है कि वो olympiad exam को अच्छे मार्क्स से क्रैक कर सके। कई स्टूडेंट इजीली ये कर पाते हैं, लेकिन कई स्टूडेंट सब कुछ आते हुए भी नहीं कर पाते। तो कहाँ भूल करते हैं ये स्टूडेंट, यही हम जानेंगे आज के वीडियो में। Hello family, I am Shalini and you are watching Math is Fun with Shalini. So most important thing is start at the earliest. आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है। अगर अभी एग्जाम दूर है तो कल से कर लेंगे या परसों से कर लेंगे, इस तरह से कभी भी आपको समय को बर्बाद नहीं करना है। आज से ही प्रिपरेशन स्टार्ट करनी होगी। Olympiad is not that much easy. Daily routine के बाकी कामों की तरह olympiad स्टडी को भी इंपॉर्टेंस देना जरूरी है, वो भी आज से। स्कूल के होमवर्क के साथ ही olympiad को कभी कंपेयर नहीं करना। स्टडी टाइम में आपने होमवर्क या अदर वर्क कर भी लिया है तो भी डजंट मीन कि आपकी olympiad की स्टडी हो गई। फॉर एग्जाम्पल, साइंस का होमवर्क करने से साइंस olympiad की तैयारी नहीं होगी, उसके लिए आपको अलग से टाइम देना होगा और अलग से उसकी प्रिपरेशन करनी होगी। Olympiad के सिलेबस को अच्छी तरह से समझना होगा। किस सेक्शन या टॉपिक्स में से किस तरह के क्वेश्चन आने वाले हैं ये आपको ध्यान में रखना होगा। अपने वीक और स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स को आपको अलग-अलग लिखना होगा। एक लिस्ट बनानी होगी कि कौन से टॉपिक्स हैं जो आपको बहुत इजी लगते हैं, कौन से टॉपिक्स हैं जो आपको बहुत ज्यादा टफ लगते हैं। तो जो टॉपिक आपको इजी लगते हैं उन्हें आप पहले रेडी कर लेंगे और जब आप उससे रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो अपने आप ही आप अंदर एक कॉन्फिडेंस फील करेंगे कि हाँ, मैं इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व कर पा रहा हूँ। तो जब आप टफ टॉपिक्स की तैयारी करेंगे तो ये कॉन्फिडेंस आपके काम आएगा और आप ज्यादा अच्छी तरह से कंसंट्रेट कर पाएंगे अपने टफ टॉपिक पर। maths या साइंस में सारे फॉर्मूलाज और थ्योरम्स को एक सेपरेट नोटबुक में आपको लिख लेना है। जब भी टाइम मिले उन्हें एक बार रीड कर लेना है। जब आप एक ही चीज को बार-बार देखते या पढ़ते हैं तो वो चीज आपके सबकॉन्शियस माइंड में कहीं फिक्स हो जाती है और फिर आप उसे लाइफ लॉन्ग नहीं भूलते। जरूरी नहीं है कि जो स्टूडेंट इंटेलिजेंट है सिर्फ वही olympiad क्रैक कर सकते हैं। कभी-कभी सब कुछ आते हुए भी हम वो हासिल नहीं कर पाते जो करना चाहते हैं और इसका रीजन है बैड टाइम मैनेजमेंट। जीनियस लोगों का कहना है कि smart work is much better than the hard work. आपको अपने डेली रूटीन में तो टाइम मैनेजमेंट सीखना ही चाहिए, competitive exams में तो ये और ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चंस को सही सॉल्व करने से ज्यादा जरूरी है उसे जल्दी सॉल्व करना और उसकी टेक्निक आपको टाइम मैनेजमेंट से आएगी।
Practice makes a man perfect और यही बात स्टूडेंट्स पर भी लागू होती है। एग्जाम आने तक टॉपिक से रिलेटेड जितने क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं डेली करें। सबसे पहले तो अपनी सिलेबस बुक को थॉरली पढ़िए, उसके सारी एक्सरसाइज को पूरी तरह से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। प्रीवियस ईयर्स के जितने ज्यादा क्वेश्चन पेपर और सैंपल पेपर आप सॉल्व कर सकते हैं उसे ट्राई करो। ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाएंगे और इससे रिलेटेड आप जो बुक्स हैं उनको भी आप मार्केट से परचेस कर सकते हैं। मेरे चैनल पर भी आपको सैंपल पेपर और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के वीडियोस मिल जाएंगे। Other similar competitive exams like RMO है, सिल्वर जोन है या दूसरे कोई competitive exams हैं, उनके क्वेश्चन पेपर्स को भी आप सॉल्व करके देख सकते हैं क्योंकि उनसे भी आपको काफी हेल्प यहाँ पर मिलेगी। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि किसी भी एग्जाम के मेन पेपर से पहले जो एग्जाम का ऑर्गेनाइजेशन है वो मॉक टेस्ट को अपलोड करता है अपनी वेबसाइट पर, तो आप जाकर उन मॉक टेस्ट को जरूर अटेम्प्ट कर करिए क्योंकि उससे आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी। ये आप एटलीस्ट वंस अ वीक कर सकते हैं। कोई और आपके काम को चेक करे उससे पहले आप खुद ही अपने काम को रेटिंग दो। फॉर एग्जाम्पल, आपने कोई भी स्टडी किया, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस को आप सॉल्व करने के लिए ट्राई करो, या फिर आप किसी से कहो कि वो आपसे उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे, उस टॉपिक से पे बेस्ड क्वेश्चंस आपसे पूछे। इसमें आपके पेरेंट्स आपकी हेल्प कर सकते हैं, आपके कजिन्स, आपके ब्रदर सिस्टर्स आपकी हेल्प कर सकते हैं। फिर जो भी मार्क्स या वो आपको रेटिंग देंगे उसको आप चेक करो कि अभी तक आपकी प्रिपरेशन कितनी है। तो सबसे पहले अपने काम को आप खुद रेट करो कि मैं किस तरह से, और वो भी ईमानदारी से, ओके, क्योंकि आप जो रेट करोगे वो आप ही के लिए अच्छा है। अगर आपको रेटिंग कम मिलेगी तो आप उस हिसाब से ज्यादा प्रैक्टिस करोगे अपने प्रिपरेशन के लिए। अगर आप ऑलरेडी चीट करोगे कि नहीं मैं अपने आप को अच्छे मार्क्स देता हूँ, no I am the best, अगर आप ऐसा फील करोगे तो ये आपकी फीलिंग है, क्योंकि ये आपको दूसरों को भी ये फील कराना है, yes I am the best. This is the most important thing. आपको ये पता है कि मुझे olympiad में अच्छे मार्क्स लाने हैं, बट मुझे olympiad क्रैक करना ही है कैसे भी। इन दोनों बातों में बहुत ही डिफरेंस है। आपको अपने टारगेट पर फोकस्ड रहना है, लेकिन उसके लिए स्ट्रेस कभी नहीं लेना। अदरवाइज आप जो भी स्टडीज कर रहे हो वो स्ट्रेस की वजह से एग्जाम टाइम में आपको कुछ भी याद नहीं रहेगा। और फोकस रहने और स्ट्रेस ना रहने लेने के लिए आप इन पॉइंट्स का ध्यान रखो। सबसे पहले तो अपनी नींद पूरी करो और अच्छा खाना खाओ, okay, because sleeping is most important. अगर आप अच्छे से स्लीप करते हो तो आपके दिमाग की इंप्रूवमेंट होती है, आपकी बॉडी में अच्छे हार्मोन्स डेवलप होते हैं। तो अच्छा खाइए और नींद जरूर लीजिए। आप मेंटली स्ट्रांग कीजिए कि कॉन्फिडेंट फील कीजिए। स्ट्रेस नहीं लेना है बट कॉन्फिडेंस रखना है कि मैंने जो किया है, आपने अगर किसी क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया एग्जाम टाइम में तो आपको उसको लेके कंफ्यूज नहीं होना है कि ये मैंने किया है सही या नहीं किया। आप उसको रीचेक करो और फिर भी वो करेक्ट है तो आप कॉन्फिडेंट रहो, यस दिस इज राइट, मैंने सही किया है।
Strength your concept, concept is power. Her subject में, चाहे वो कोई भी सब्जेक्ट हो, maths हो, साइंस हो, जनरल नॉलेज हो, कुछ भी हो, उसमें आपको रटना नहीं है, कुछ भी आपको याद रखने की जरूरत नहीं होगी अगर आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे। कंसेप्ट क्लियर होंगे तो आप अपने आप ही चीजों को आपस में कनेक्ट करते जाएंगे, आप अपने आप ही प्रॉब्लम्स को डीप में समझ पाएंगे। जब तक आप एक टॉपिक को कंप्लीट ना कर लो तब तक दूसरे टॉपिक पे कभी मत जाना। जैसे ही आपका पूरा टॉपिक हो जाए and you are satisfied and you have already rated yourself, अगर आपने अपने आप को रेट कर लिया है, आप उसमें पास हो गए हैं आपके हिसाब से, तभी आप दूसरे टॉपिक पर जाना। कभी भी किसी टॉपिक को इनकम्प्लीट बीच में नहीं छोड़ना। एग्जाम के टाइम पर हमेशा काम रहना, स्ट्रेस नहीं लेना। अगर कोई क्वेश्चन नहीं आता है तो उसे वहां पर छोड़ दो, नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपको आता है उस पर जाओ। जो क्वेश्चन टफ लग रहा है उसको बाद में ट्राई करो, क्योंकि अगर आप जब पूरा एक बार पेपर पढ़ लोगे तो आपके दिमाग में जो टफ क्वेश्चन है जो आपको नहीं आता है वो बार-बार घूमता रहता है। तो जब तक आप इजी क्वेश्चन सॉल्व करोगे आपका माइंड कहीं ना कहीं उसका कोई ना कोई सॉल्यूशन जरूर ढूंढ लेगा, अगर आपने अच्छे से प्रैक्टिस की होगी तो। अपने दिमाग को जितना काम पर लगाओगे ये उतना ही तेज चलेगा, और इसके लिए ब्रेन टीजर्स एक बहुत ही ब्रिलियंट आइडिया है। ये एक तरह की फन फील्ड क्विज होती है जिसमें क्वेश्चन को रिप्लाई करने में आपको कभी लॉजिक लगाना पड़ता है, कभी बिना लॉजिक के आप दिमाग लगाकर ही थोड़ा सा आंसर दे सकते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चंस हम देखते हैं। ब्रेन टीजर्स क्वेश्चन कौन से होते हैं? जैसे यहाँ पर एक क्वेश्चन है कि what occurs once in every minute, twice in every moment, yet never in thousand year. सोचो। Okay, so answer is M. या मिनट के स्पेलिंग में एम एक बार आता है, मोमेंट के स्पेलिंग में एम दो बार आता है, और थाउजेंड के स्पेलिंग में तो एक बार भी नहीं आता। तो ये बिना लॉजिक का क्वेश्चन है, बट आपको फिर भी इसमें लॉजिक लगाना पड़ा क्योंकि आपको अपने दिमाग के घोड़े तो दौड़ाने पड़े। एक और नेक्स्ट क्वेश्चन हम इसमें देखते हैं। What has cities but no houses, forest but no trees, and water but no fishes? क्या हो सकता है इसका आंसर? चलिए मैं बता देती हूँ। इसका आंसर है मैप, क्योंकि एक मैप ही ऐसी जगह है जिसमें आपको सिटीज का तो आइडिया होता है कि ये सिटी इस जगह पर है, इस डायरेक्शन में है, बट उसमें हाउसेस नहीं है, फॉरेस्ट है बट ट्रीज नहीं है, वाटर बॉडीज हैं बट फिशेस नहीं है। चलिए अब एक क्वेश्चन आपके लिए, यह है third question. A certain five letter word become shorter when added two more letters to it, what is that word? इसका आंसर आप मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन में, और आपके पास टाइम है सिर्फ थर्टी सेकेंड का, और मुझे ये भी बताना कि आप कितनी देर में इसे सॉल्व कर पाए।
और अब लास्ट में कुछ Reference books जो प्रिपरेशन में आपकी बहुत हेल्प करेंगी। मैक्सिमम बुक्स एमटीजी के एडिशन की बहुत अच्छी आती हैं, उसमें सभी सब्जेक्ट की बुक्स आपको अवेलेबल हैं और एमटीजी को जो है वो एसओएफ भी रिफर करता है, तो आप उसकी बुक्स को परचेज कर सकते हैं। उसके अलावा जो आपकी एनसीईआरटी की बुक्स हैं, जो आपकी सिलेबस बुक हैं, बुक्स हैं, उनसे भी आप थोड़ा स्टडी कर सकते हैं, क्योंकि olympiad में बहुत सारा सिलेबस वहां से भी आता है। रीजनिंग की वर्कबुक के लिए आप पल्लवी अग्रवाल की बुक को प्रेफर करती हूँ मैं, काफी अच्छी बुक है, आप एक बार ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा सैंपल पेपर्स हैं, वर्कबुक्स हैं या प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स हैं, उसके भी एमटीजी एडिशन के पेपर आपको अमेजॉन या किसी भी ऑनलाइन वेबसाइट पर मिल जाएंगे। तो ये था मेरा वीडियो जो मैंने अभी तक के अपने एक्सपीरियंस के बेस पर बनाया है। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इनको शेयर कीजिए जो olympiad को अटेम्प्ट करने वाले हैं। अभी तक अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। All the best for your Olympiad exams. मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and keep practicing. Bye.